हलो नमस्ते जी कौन बोल रहे हैं मैं स्रावल कुमार रावाद बूत अध्यक्ष पंडित दीन दयाल मंडल वारारजी दच्छडी से बोल रहा हूँ सर को स्रावल कुमार जी बहुत खुशी हुई आप से बात करने का मोगा मिला थोड़ा अपना परिज़े बता दीजिए जी जी का हाल हो वाबा थैंगा दरशन आपने किया जी हाँ परिवार समेद बाबा के भाम का दर्शन किया हमने बाबा विसुनाजजी के ध्यां के नो डिर्मालее के-अधे में आपको नमन करता हूं पूरा परिशन बहुत अलौकिक दिखाई दे रहा है इस तामय सर् दिशनाद धाम के लोकारप्रा के बाद दर्शनार्टियों के भी संख्या में भारी बिद्धी होई है कॉल फुल बेचने वाले भाईयों से लेकर बड़े-बड़े होटलों को व्यपाद बढ़ाने का उसर मिल रहा है सर बनारस की कचोड़ी देजबर के लिए वैचे ही परसिद रही है और यहां परसाद बेचने वाले और लकड़ी के खिलाओने बेचने वाले ज्यादा तर गरीब तबके के ही लोग यहां रहे हैं और जिनको अब रोजगार का उसर मिल रहा है और उनके हिर्दै से आपके लिए बस आशिरवाद ही निकल रहा है मागंगा के निर्मली करण और इसके लिए किये गए परेत्न भी आपके द्वारा अध्भूत है सर देश दुनिया किसी यहां आने वाले हर तिर्थे अत्री आपको बहुत बहुत आशिर्वाराद देते हैं सर और कल मुझे एक आदमी विला था सर जिसने सिरिविस्नात दाम ने समित के रूप में कारे किया था और वो बहुत खुशता आटीर ही खुशता उसकी खुशी देखने देखे बनती थी सर कि आपने जिस तरह सिस्रहिंकों की उपर फूल बरसाए थे और अपनी कुर्ची दूर फेप कर और उनके साथ बैठे आप आपने वहाँ काम करने वाले को इतना चाल रखा सर कि वो आपकी तारीब करते अढ़ाते नहीं है और काफी खूस दिखे वो सरवन जी यह आप से सुन करके मुझे अच्छा लगा जो सही इच्छा थी कि गरीब को महां रोजगार मिले गरीब के जीवन में बढ़लावाए आपने बहुत अच्छे दंग से सारे गरीबों के काम में कितनी गती आई इसका वर्णन किया मुझे अच्छा लगा अज़ा पहले भी आपको विश्वनाद जाता ही होगे तो काशी का तो कोई व्यक्ति होता ही नहीं कि जो काशी विश्वनाद जाता नहों तो अभी क्या फरक महसुस हुआ सर अब तो जमीन अस्मान का फरक आ गया है सर पहले तो गलीयों से गुजरते थे तो ऐसे ही कंदे छिल जाते थे एक दूसरे से धक्कामुकी से दर्सन का सारा मजा ही खतम हो जाता था लगता ही नहीदा कि daцевर करने जारे हैं कि युद्ध करने जारे हैं सर लेकिन आज तो वो भवेता दिखाई देती है सर कि देखते ही बनता है मेरा परिवार बहुत खुशता आज के पहले भी मैं दर्सन करने जाता था वहाँ सर लेकिन वो भवेता, वो डिवेता और उस तरह किसे हम दर्सन नहीं कर पाते थे जैसा दर्सन आज किया सर और एक दिन में ऐसे ही वहाँ चौक है सर और चौक मैं ख़ड़ा होके मंदिर की तरफ देख रहा था तो अजीब सा मंद में एक खुसी व्याप्त हो रही कि सर कि आज के पहले मैं कैसा देखता था इस मंदिर को कैसे मैं बता नहीं सकता सर लेकिन आज इतनी खुसी है कि बाबा विश्वनात कैसे रूप में हमको दिखाई दे रहा है सर और ये सब आपकी वज़े से संभव हो पाया है सर और कोई हम तो हम नहीं समझते कि कोई ऐसा कर पाता आप तो सर इतिहास पूरुश होगे सर आपके दवरे किया गया कार इतिहास के पन्नों में दर जोगा सर कभी कलपना कासी वासिओ कभी कलपना भी नहीं रही सर ये ऐता भी होगा कि एक दिन बाबा विश्वनाच जी के पास हम लोग इस तरफ से पहुचेंगे हम लोग जाते थे सर रंग भरी एका दसी को दम घूटने लगता था सर जैसे लगता था कि हार्ट अटेक हो जाएगा और आज इतना दिव इतना भवे पर सर है सर कि देख करके लगता है कि बस मुह से केवल बस एक ही चीज़ दिकलती है कि भगवान आपको महाकाल सदा आपकी रच्छा करे हर मुसीबतों से आपको बचाए और हमारे बीच आपको हमेशा रखे सर आप तो मेरे कासी के देवतुले सांसर है सर और मैं क्या कहूं सर आपके लिए कोई भी वर्ड अगर मैं बहलूगा कोई भी सब्द बहलूगा तो वह चोती पड़ेगी सरमण जी सरमण जी आप एक बूत के प्रेसिदेंट है लेकिन जिस गहराई साब बात को बतारा है मिझे बहुत खुशी हुई कि एक बूत लेवल पर मेरा एक कारकरता इतना सजग है इतना व्यापक उसकी द्रश्टी है और सरमण जी मैं तो देख रहा था कि आप इतने भावुक होकर के बोल रहे थे तो ऐसा लग रहा था कि अपके लिए आपको बोलने के मिरे पास सब्दे ही नहीं है सर कि मैं जिसका बता हूँ सर मैं कुछ नहीं बोल पाता आपके लिए आप किया कैशे पहां जिया जो कुछ भी है ना ये साब बाबा की कुर्पा है नहीं सर आप तो साथ कुछ बूदा की बना कहां कुछ होता है उन्होंने तो हम सब को माध्यम बनाया है और इसलिए मैं आपको और भाजपा के हर कार करता हुआ करूंगा कि लोगों की सेवा के मोके को हमें गवाना नहीं है जब भी सेवा का मोका मिले हमें पूरी सक्ति से वारानसी के वारानसी के लोगों की सेवा करनी है क्योंकि बनारस के हर संकल्प में और यहां के हर कंकर में महादेव संकर सर और स्वाइम बिराचते हैं मेरा एक आगरह है आप सभी को बनारत में स्षचता बढ़ाने के लिए और जागरूता फैलानी होगी मैं आपको एक काम दे रहा हूँ आप अपने सात्यों के साथ मिलकर जो लोग वारान से आते हैं तो बहुत लोगों भारवालों को पता नहीं होता है और इसलिए मैं आगरह करूँगा कि हम लोग ऐसी आदर लोगों की आदर जाने कि जो भी लोग आएंगे उनको आप कबीर चौरा ले जाने का प्रयास करें और संत्रभिदास के मंदिर के भी दरसन करवाएं देखिए अपनी सरकार ने वहां भी भहुत सारे काम कराए हैं इससे बारान से की करती विरासत परियाटन सब को लाप होगा